तो जैसे कि आप सभी जानते हैं टिक टॉक और यूसी ब्रावजर समीद 59 एप्स जो चाइनीज एप्स हैं उनको इंडिया से बैन किया गया है और ये इंडियन गॉर्मेंट ने किया है तो दोस्तो ये क्यों बैन हुए है और क्या टिक टॉक बापिस आ सकता है या नहीं आ सक करें दोस्तो अगर हम बात करें चाइनीज एप्स की तो कुछ 59 एप्स ऐसे हैं जिनको इंडियन गवर्मेंट ने बैन किया है जैसे कि मैं आपको बताता हूँ दोस्तो ये एप है जैसे कि टिक टॉक है शेरिट है कवाई है यूसी ब्रावजर है वेडू मैप है शेन है क्ल विचत यूक्यूनीज ओक्यूमिल वेडू जंडर यूक्यूमूजिकूनूस्वीड विगोलाइट सेल्फीटियूमियल्मस्ते बैलेल श्पेस्नीट सेल्लेश पारल श्यूमिदियो वीदियो वेसेश के लिंच एप्स्तों यूमिद्टून ड्यूड़ द्यूर रल्यून दोस्तो अगर आप टिक टॉक यहाँ पर इंस्टॉल भी करते हैं अगर कहीं और सोर्स से आप डाउनलोड करते हैं तो वह भी आपका नहीं चलेगा वहाँ पर आपको notice आ जाएगा और आपका जो अगर आप टिक टॉक पहले से भी चला रहा थे तो वह आपका नहीं चलने वाला जब तक नहीं चलने वाला जब तक बैन है इंडिया में शायद ये आगे खुल सकता है लेकिन इसकी कोई guarantee नहीं है हाला कि ये बात अभी चल रही है Ministry of Information Technology में ये बात चल रही है कि TikTok बैन होगा या नहीं होगा फिलहाल ये आपको Play Store पे भी नहीं मिलेगा और जो Vigo Video है वो भी आपको Play Store पे नहीं मिलेगा और धीरे धीरे ये करके जो 59 Apps हैं जो की list मैंने आपको बताई है भी उन में से भी एप remove हो रहे हैं हाला कि अभी सारे एप जो हैं वो remove नहीं हुए हैं अगर आप किसी और source से download करते हैं तो वो भी आपके लिए सही नहीं है अगर आप Play Store से download करते हैं TikTok को तो वो तो सही है लेकिन आपको Play Store पे नहीं मिलने वाला नहीं आपको Vigo Video मिलने वाला है तो दोस्तों अगर आप download करते हैं किसी और source से तो आप download मत कीजिए मैं आपसे बता रहा हूँ क्योंकि अगर आप किसी और source से download करते हैं तो हमें पता नहीं है वो कैसी website है कहां से आप download करते हैं और कितना safe app है क्योंकि बहुत सारे similar app भी होते हैं जैसे कि अगर हम बात करें एक Indian government डे एक app निकाला था आरोगय सेतु तो दोस्तों अगर आप बाहर से कहीं से download करते हैं तो उसके काफी जादा similar app आ गए हैं जो के हमें पता नहीं है कि कौन-कौन से सही app है तो इसलिए जो भी आप app download करें वो सिर्फ और सिर्फ play store से download करें और बैसे भी जो भी app हम चाहते हैं तो वो play store पर आसानी से मिल जाता है जो illegal app होते हैं तो वो play store पर नहीं मिलते हैं उनका APK आपको internet पर मिल जाता है जो के हमारे लिए बिल्कुल safe नहीं है और इसलिए जो भी app Indian government है हमें बताएं जो मैंने लिस्ट आपको बताई हैं 59 apps जो है remove होने वाले हैं प्ले स्टोर से तो दोस्तों वो भी हमारे लिए अगर आप APK डाउनलोड करते हैं तो हो सकता है कि हम जब app install करें तो वो data हमारा leak हो जाए क्योंकि ऐसे में जो वार चल रहा है तो आप जानते ही हैं सब चाइना का और इंडिया के भी जो बार चल दा है तो फिलहाल जब तक ये condition सही नहीं होती तो प्लीज आप इन apps को install नहीं कीजिए अपने phone में और पहले से भी अगर आप चलाते हैं UC browser, TikTok या फिर कुछ भी है तो प्लीज पहले उसे uninstall कीजिए अपने phone से फिलहाल के लिए uninstall कीजिए बात की बात में देखी जाएगी जब ये मामला सब सही हो जाएगा तो शायद TikTok बापिस आ सकता है लेगन और apps की नहीं कह सकते कि वो बापिस आ सकते हैं या नहीं आ सकते हैं तो मेरा कहने का मतलब यही है कि आप किसी और source से कोई भी Chinese app install ना करें अपने phone में क्योंकि पता नहीं कुछ भी हो सकता है आपका data कहीं भी leak हो सकता है तो जो भी आपको ऐसा app लगे कि जो इस list में भी नहीं है और आपको ऐसा लगे कि यह मैंने कहीं दूसरे source से डाउनलोड किया है तो वो भी आप uninstall कर दीजिए और जो play store पर आप है वो ही आप install कर सकते हैं अपने phone में दोस्तो अगर इस वीडियो से आपको थोड़ी भी information मिली है तो इस वीडियो को ज़रूर शेर करें अपने दोस्त में, families में और ये वीडियो लाइक करें सब्सक्राइब करें, skyking technical channel को और ये वीडियो शेर करें, अपने friends के साथ मिलते हैं, अगले वीडियो में तब तक के लिए, bye bye